Hello guys and welcome back to the channel. So guys, आज की वीडियो के अंदर हम लोग बहुत ही खास चीज़ देखने वाले हैं कि जिसके अंदर मैं आप लोगों से के आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं कि कैसे आपका आरओआई कैलकुलेशन किया जाता है कि आपको अगर माइनिंग सेटअप अगर स्टार्ट करना है तो आप अपना जो रिटर्न वैल्यू है तो आप कब तक आपका जो है रिटर्न वापस ले पाएंगे, तो वो कैलकुलेशन कैसे करना है वो सारा का सारा मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। उसके साथ साथ गाइज आज हम लोग देखेंगे कि दूसरे इंडिया के अंदर कौन कौन से जो पीसी हार्डवेयर वेबसाइट्स है जहाँ से आप Graphics Cards वगैरह हंट कर सकते हो, तो वो दोनों चीज़ आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए without wasting any time let's start with the video. और जहां पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा फर्स्ट कि आप लोगों को आरओआई कैसे कैलकुलेशन करना है, कैसे आपके Graphics Cards वगैरह सिलेक्ट करने हैं, तो वो सारा का सारा देखेंगे। तो यहाँ पे जो फर्स्ट वेबसाइट जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो है What To Mine. तो ये वेबसाइट काफ़ी पॉपुलर है गाइस, और यहाँ पे जैसे देख पाओगे कि यहाँ पे सारे के सारे ये जो है वो Graphics Cards लिखे हुए हैं। तो आप लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे कोई भी एक जैसे ग्राफिक कार्ड है 1660S जो है वो एक नॉर्मल ग्राफिक कार्ड मैं आप यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं सिंगल ग्राफिक कार्ड जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप ग्रीन हो जाएगा, ग्रीन is Nvidia and यहाँ पे जैसे रेड है तो वो AMD हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे 1660S that is 1660 super अगर सिंगल ग्राफिक कार्ड है वो मैं सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे एल्गोरिदम्स है सारे के सारे ग्राफिक कार्ड्स के, तो not a graphic card, तो ये सारे के सारे जो है वो क्रिप्टो करेंसी के एल्गोरिदम्स है कि कौन से एल्गोरिदम के अंदर वो कितना मेगा हैश जो है वो जनरेट करेगा आपका। तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो कि 29 मेगा हैश जो इथेरियम जो आता है इथ हैश, तो वो इथेरियम जो है वो 29 मेगा हैश पे उसका जो है वो माइन करेगा। उसके अलावा दूसरे भी बहुत सारे जो है वो जैसे यहाँ पे कुकू साइकिल है वो एक पॉपुलर है, बीम है, फिर कॉपो है एंड ऑक्टोपस है। तो ये सारे के सारे जो है वो काफ़ी पॉपुलर अभी कुछ टाइम से हो रहे हैं, तो जिसके अंदर आप अलग अलग कॉइन्स जो है वो माइन कर सकते हो। और यहाँ पे जैसे आप कैलकुलेट करेंगे तो ये जो है वो वेबसाइट ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा और आप लोगों को दिखाएगा अभी के जो करंट रेट है, जो यहाँ पे एक्सचेंज रेट रहेगा बिट फॉरेक्स के ऊपर जो रेट है उसके हिसाब से अभी आपका करंट जो है वो अर्निंग दिखाएगा। और यहाँ पे जो है वो इलेक्ट्रिसिटी माइनस करके आप लोगों को दिखाएगा कि आप लोगों का जो अर्निंग है वो कितना हो सकता है। तो ये अप्रोक्सीमेट रहेगा, तो इसके अंदर हल्का सा अप डाउन हो सकता है। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है वो माइनिंग डिफ़िकल्टी है, तो वो डिफ़िकल्टी जो है वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो के अंदर पूरी की पूरी एक्सप्लेन करूंगा कि आपका अर्निंग और आपकी माइनिंग डिफ़िकल्टी कैसे कैलकुलेट करनी है और उसके हिसाब से आपको अपना जो प्रॉफिट है वो डिटरमिन करना है। तो यहाँ पे वही होता है। तो यहाँ पे डायरेक्टली जो इथेरियम अगर माइन करोगे तो आपका जो वन सिंगल 1660 सुपर से 2.63 डॉलर आपके ऑन हैंड आएंगे। और अगर आप नाइस हैश के थ्रू माइन करते हो, नाइस हैश की जो सॉफ्टवेयर होता है उसके थ्रू अगर माइन करते हो तो आपका रहेगा 2.43।
और बाकी के भी है, जैसे यहाँ पे इथेरियम क्लासिक अगर माइन करते हो तो 1.84, और उसके अलावा क्रिप्टोनाइट GPU है तो क्रिप्टोनाइट जो ये है कॉइन है वो अगर आप माइन करोगे तो उसके अंदर भी ये रहेगा, क्रिप्टोनाइट एल्गोरिदम है तो उसके अंदर ये रहेगा। कुकू साइकिल के अंदर बिटट्यूब क्लैश तो वो 1.71 आपको जनरेट करके देगा। बस उसी तरीके से आपको यहाँ पे जो है वो एक है, अगर आपके पास मल्टीपल है तो जैसे यहाँ पे मैं छः का कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे कैलकुलेट कर दूंगा तो ये सीधा कैलकुलेट करके आप लोगों को दिखा देगा कि अगर आपके पास छः सिक्सटीन सिक्सटी सुपर है तो आपका प्रॉफिट हो सकता है fifteen point eighty U S dollar per day. और उसके अलावा आप यहाँ से दूसरे भी ग्राफिक कार्ड या तो फिर मल्टीपल ग्राफिक कार्ड भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं आ, अगर आपके पास मिक्स एंड मैच है तो भाई आ, मैं यहाँ पे कर दिए तीन तीन ट्वेंटी सिक्सटी और तीन मैंने ट्वेंटी एटी कर दिए, तो उसके हिसाब से ही जो है वो इथहैश यहाँ पे पूरा का पूरा हो जाएगा। और यहाँ पे उसके हिसाब से ही जो है आपको करंट माइनिंग डिफ़िकल्टी और करंट रेट के हिसाब से जो भी एल्गोरिदम आपके कार्ड के लिए परफेक्ट होगा उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पे दिखा देगा। तो भाई यहाँ पे जो है वो 18 यूएस डॉलर्स इन इथेरियम दिखा रहा है। उसके अलावा एमटीपी करके जो है एल्गोरिदम उसके अंदर फेरो कॉइन अगर आप करोगे तो 21 डॉलर तक आप अर्न कर सकते हो। तो ये डेली चेंज, डेली और आवरली चेंज होता रहता है, जिस हिसाब से अगर रेट बढ़ते और कम होते रहते हैं उसके हिसाब से यहाँ पे चेंज होता रहता है, उसके हिसाब से ही आप लोगों को कैलकुलेशन करना है। um, सीधी सी बात है गाइस, अगर कई बार ऐसा हो जाता है कि मोस्टली लोग जो है वो इथेरियम पे ज़्यादा ध्यान देते हैं क्योंकि ये मेन करेंसी हो जाती है, तो मोस्टली लोग इथेरियम के अंदर ज़्यादा माइनिंग करते हैं। तो यहाँ पे इसीलिए ये जो पार्ट है वो बोल्ड करके दिखाया गया है क्योंकि ये मेन करेंसी जैसा हो जाता है। बट इट डिपेंड्स ऑन कि भाई कई बार ऐसा होता है कि ट्वेंटी सिक्सटी के अंदर जो एल्गोरिदम ज़्यादा अच्छा माइन करता है वो शायद थर्टी सिक्सटी या थर्टी एटी के अंदर अच्छे से ना करता हो, और उसी तरीके से अगर जो थर्टी एटी कॉइन अच्छे से माइन करता हो वो शायद ट्वेंटी सिक्सटी ना करता हो। तो वो आपको डिटरमिन करने के लिए ये टूल्स बहुत ही अच्छा उपयोग हो सकता है इस टूल का, What To Mine का। तो आप जब भी ग्राफिक कार्ड वगैरह सिलेक्ट करो तो ये ज़रूर से ध्यान में रखिए। तो चलिए आपको ये टूल मैंने समझा दिया है कि आप लोगों को कैसे यूज़ करना है, कौन से ग्राफिक कार्ड आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप सेकंड हैंड भी किसी से ले रहे हो कि भाई आप लोगों ने ले लिया कि सिक्सटीन सिक्सटी मिल गया या तो फिर आप लोगों को टेन सेवेंटी मिल गया, तो आपको पर कार्ड कितना मेगा हैश जनरेट होगा तो वो आप लोगों को डायरेक्टली यहाँ से डिटरमिन कर सकते हो किसी से भी लेने से पहले कि भाई टेन सेवेंटी लेना है या टेन सिक्सटी लेना है सिक्स जी बी। तो अगर आप सेकेंड हैंड भी परचेस कर रहे हो तो ये टूल ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। जैसे अब आउट ऑफ डेट है टेन फिफ्टी टी आई वाले ग्राफिक कार्ड, लेकिन अगर आपके पास वो भी मिल जाते हैं तो आप पर डे कितना अर्न कर सकते हो वो आप यहाँ से डिटरमिन कर सकते हो कि भाई यहाँ से इथहैश के अंदर भी इथेरियम क्लासिक भी अगर आप सिंगल कार्ड से करोगे तो भी आपको 0.72 डॉलर्स मिलेगा। बट ये सारी की सारी चीज़ें डिपेंड करती है करंट रेट, करंट डिफ़िकल्टी और उसके ऊपर से। दूसरा टूल जो बहुत ही अच्छा है तो वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तो वो ये है crypto mining R O I calculator. Miner stat करके वेबसाइट है, वहाँ से आप ये इसकी जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल लूँगा। तो यहाँ पे जो है आप लोगों को पूरा आपका माइनिंग हार्डवेयर तो यहाँ पे आपको आप लोगों को डाल देना है। तो यहाँ पे जैसे आप लोगों को पता है कि भाई मेरा जो माइनिंग सेटअप है वो टोटल दो लाख तीस हज़ार का पड़ा था। तो यहाँ पे जैसे मैं डाल लूँगा, आ गया सेवेंटी टू, यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली आ गया कि अपना जो यूएस डॉलर की वैल्यू के हिसाब से पड़ेगा तीन हज़ार एक सौ दस यूएस डॉलर। तो यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ तीन हज़ार एक सौ दस यूएस डॉलर। हैश रेट ये जनरेट कर रहा है वन हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स और पावर ये कंज्यूम कर रहा है छः सौ वॉट. तो यहाँ पे जैसे शायद मैंने डाले ही ऑलरेडी, यहाँ पे मैंने सिक्स फोर नाइन्टी फाइव वॉट है, तो यहाँ पे मैं पाँच सौ वॉट डाल लेता हूँ। तो अगर आपके पास दूसरा कोई कंपोनेंट्स है तो यहाँ पे मैंने सिर्फ एक सीधा डाल लिया है, अदरवाइज़ आप एक एक करके भी अपने जो भी कॉस्ट है तो यहाँ पे सारी की सारी एक एक करके अंदर ऐड एंड रिमूव कर सकते हो। बट यहाँ पे हम लोगों ने सीधा सा एक ऑलरेडी हिसाब यहाँ पे लगाया हुआ था, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे सारा का सारा माई माइनिंग सेटअप और यहाँ पे कॉस्ट और मेगा हैश और ये पावर कितना कंज्यूम हो रहा है वो सारा डाल दिया है। तो यहाँ पे जैसे मैं मैक्सिमम थोड़ा सा डाल लेता हूँ फाइव फिफ्टी वॉट्स, और यहाँ पे हमें बहुत ही सीधा और एकदम हिसाब मिल जाएगा कि भाई अगर इसकी वैल्यू फिफ्टी परसेंट डाउन जाती है या फिफ्टी परसेंट अप जाती है और इसका जो है वो करंट ब्रेक इवन आपको कब मिलेगा, आर ओ आई जो बोलते हैं कि भाई आप लोग कब इसको ज़ीरो करने के बाद आप सीधा प्रॉफिट में जाओगे, तो वो यहाँ पे दिखाया है कि भाई आ, अगर देखने जाए तो इसका डेली आपका अर्निंग होगा thirteen point sixty five U S dollar, that is for current rate के हिसाब से। और अगर करंट रेट के हिसाब से आर ओ आई देखने जाए तो एक साल के बाद मुझे मिलेगा चार हज़ार नौ सौ तिरासी डॉलर्स, ठीक है। तो उसके हिसाब से यहाँ पे दिखाया गया है। और अगर 50% अप जाती है, जैसे प्राइसिंग है और डिफ़िकल्टी के हिसाब से देखने जाए तो 50% अगर अप गया प्राइस वगैरह, अभी के जो रेट है उसके 50% अप गया, तो इसका दिखाया गया है चार हज़ार सॉरी सात हज़ार चार सौ पचहत्तर। और अगर कम जाता है 50% तो यहाँ पे दिखाई है उसकी 342 डेज़, और उसके बाद भी अपने पास जो आर ओ आई रहेगा वो 19% कम रहेगा। तो वो एक ध्यान में रखने वाली बात है। तो ये टूल मेरे ख्याल से बहुत ही यूज़फुल है कि आप लोगों को एक रफ एस्टिमेशन मिल सकता है। तो तीसरा जो यूटिलिटी है वो भी वैसा ही है, जहाँ पे मैंने 146 मेगा हैश डाला हुआ है, पावर कंजम्पशन डाला हुआ है। तो यहाँ पे भी सिमिलर है कि आप लोगों को पूरा का पूरा दिखा देगा। तो यहाँ पे जो एक मंथ का अर्निंग था, सॉरी एक साल का, तो फोर नाइन एट थ्री था, तो यहाँ पे फोर थ्री एट सेवन है। तो एस्टिमेशन आप लोगों को मिल सकता है, मेरे ख्याल से ये ज़्यादा रियलिस्टिक है, तो भी फिर भी आप देख सकते हो कि ये इसका भी मैं आप लोगों को डाल दूंगा crypto compare slash mining slash calculator करके ई थी एच, अगर मैं ईथ हैश कर रहा हूँ, अगर मैं इथेरियम क्लासिक कर रहा हूँ तो उसके हिसाब से, तो वो आप कंपेयर कर सकते हो कि भाई आप जो भी कॉइन मतलब माइन कर रहे हो उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हो। और तीसरा बहुत ही बेसिक है कि वो है नाइस हैश का नाइस हैश का प्रॉफिटेबली कम कैलकुलेटर, जिसके अंदर आपको जाना है एंटर हार्डवेयर मैन्युअली, इसका भी मैं लिंक डाल लूँगा, एंटर हार्डवेयर मैन्युअली। और यहाँ पे पावर कॉस्ट है, कितना डिवाइसेस है, जैसे यहाँ पे मैं थर्टी सिक्सटी कर देता हूँ, R T X thirty sixty, और यहाँ पे अपने पास तीन है और कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कैलकुलेशन के हिसाब से यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि तेरह dollar thirteen point ten U S dollars जो है वो मेरा अर्निंग रहेगा। और एक महीने का जो यहाँ पे अर्निंग दिखा रहा है वो है फोर डबल वन। तो फोर डबल वन के हिसाब से यहाँ पे भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मंथली अर्निंग है three sixty U S dollars और यहाँ पे मंथली अर्निंग था four one six U S dollars. तो बस इसी हिसाब से आप लोगों को एक कैलकुलेशन, रफ कैलकुलेशन जो है वो मिल सकता है। Four double one U S dollars after electricity cost यहाँ पे दिखाया है। तो ये थे गाइज कपल ऑफ टूल्स के जिसके अंदर से आप एक डिटर्मिनेशन कर सकते हो कि आपका अर्निंग जो है वो पर मंथ पर डे कितना होगा। और यहाँ पे जैसे मैंने दिखाया कि भाई आप लोग कौन सा ग्राफिक कार्ड यूज़ करोगे तो आपको कितना अर्निंग होगा, तो वो यहाँ से आप एक डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा ग्राफिक कार्ड चाहिए और कौन से ग्राफिक कार्ड के थ्रू आप कितना माइन कर सकते हो, कौन सा कॉइन माइन कर सकते हो, वो सारा का सारा आप यहाँ से एक गाइडलाइन ले सकते हो। तो ये सारे चार वेबसाइट थे। उसके अलावा गाइज मैं आप लोगों को एक दो चार वेबसाइट दिखा देता हूँ कि जिसके अंदर आप जाके वहाँ से आप जो है वो Graphics Cards वगैरह हंट कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, सो यहाँ पे जैसे मैं फर्स्ट वेबसाइट एक आप लोगों को दिखा देता हूँ, तो वो है टी पी एस टैग करके वेबसाइट है। टी पी एस, इसका मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप ये सारे के सारे जो है वो लिंक्स देख सकते हो। तो इसके अंदर मेरा कोई रेफरल वगैरह कुछ नहीं है, आप लोगों को जहाँ से बाई करना है वो कर सकते हो। ये सारे मैं कुछ आपको जेन्युइन वेबसाइट्स आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि भाई अमेज़न के अलावा भी ये सारे कुछ वेबसाइट्स ऐसे हैं कि जहाँ से आप लोग जो है वो रेट्स वगैरह देख सकते हो कि भाई कितने रेट्स के अंदर पड़ेगा। और यहाँ से मैंने कुछ कुछ टाइम पे लिए हैं चीज़ें, कंपोनेंट्स वगैरह ऑर्डर करे हुए हैं, तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ सिर्फ शेयर कर रहा हूँ। ये जैसे एक है टी पी एस टेक करके है, तो वहाँ पे भी आप जैसे देख सकते हो Graphics Cards के रेट वगैरह। तो Five seventy R X five seventy twenty eight twenty nine thousand का भी दिखा रहा है। R X sixty seven hundred जो अभी दिखा रहा है एट्टी थाउजेंड का, जिसका लेकिन अभी उसके अंदर उतना जो है वो उसका माइनिंग कैपेसिटी उतना अच्छा है नहीं, तो आई रिकमेंड कि आप इंस्टेड थर्टी सिक्सटी ले या थर्टी सिक्सटी टी आई में जाए। um, ये दूसरा एक वेबसाइट है द आई टी वेयर्स करके, तो इनका जो है वो शोरूम है मुंबई के अंदर और लेमिंगटन रोड के ऊपर, और इनका भी सर्विस बहुत ही अच्छी है। तो मैंने यहाँ से काफ़ी मतलब काफ़ी टाइम पे बहुत सारी चीज़ें ली हुई है। तो यहाँ पे R T X thirty sixty दिखा रहा है सिक्सटी थाउजेंड का, और इंस्टेंट उसके अलावा भी है जैसे सिक्सटीन सिक्सटी टी आई है forty one thousand, thirty sixty twin जो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है फिफ्टी सेवन थाउजेंड का, और sixteen sixty super forty four thousand का। ये सिक्सटीन सिक्सटी सुपर दूसरा है फोर्टी थ्री थाउजेंड का। गाइस सो सिक्सटीन सिक्सटी सुपर अभी काफ़ी पॉपुलर में चल रहा है क्योंकि mostly due to its rate and उसका जो अभी अर्निंग चल रहा है उसके हिसाब से। बट मेरे ख्याल से सिक्सटीन सिक्सटी सुपर उतना अच्छा चॉइस है नहीं, क्योंकि उसके अंदर बाद में जो है वो उसकी जो दूसरे माइनिंग जो मतलब एल्गोरिदम बोलते हैं उसके अंदर उतना अच्छा रिवॉर्ड नहीं मिलेगा आप लोगों को। और दूसरी बात यह है कि E I P one five five nine जो इथेरियम का आने वाला है, जो इम्प्रूव इम्प्रोवाइजेशन होगा, जो शायद जून या जुलाई मंथ के अंदर होने वाला है, उसके बाद इथेरियम के अंदर जो है वो अर्निंग बहुत ही कम हो जाएगी, जिसकी वजह से आप लोगों को गाइज ऐसा हो सकता है कि इथेरियम के अलावा दूसरे ऑल्ट कॉइन्स भी माइन करने पड़ेंगे। तो अब आप लोगों को देखना पड़ेगा कि क्या सिक्सटीन सिक्सटी सुपर अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ सिक्सटीन सिक्सटी सुपर छः कार्ड भी अगर मेरे पास पड़े हैं तो वो क्या इथेरियम अगर मैं माइन नहीं करता तो दूसरे कॉइन माइन करूँगा, तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो तो दूसरे कॉइन अगर मैं माइन करूँगा तो उसके अंदर कितना रिवॉर्ड्स मिलेगा। तो वो आप लोगों को ध्यान रखना है कि दूसरे कौन से क्रिप्टो एल्गोरिदम्स है जिसके अंदर भी ये बेनिफिशियल हो सकता है। तो वो एक ज़रा सा ध्यान में रखकर आप ग्राफिक कार्ड खरीदिए। दूसरा एक वेबसाइट है the value store dot in करके, तो वहाँ पे भी आप ग्राफिक कार्ड्स वगैरह देख सकते हो अगर अवेलेबिलिटी है तो। तो जैसे यहाँ से स्टार्ट होता है सिक्सटीन सिक्सटी सुपर अगेन फोर्टी टू थाउजेंड, और यहाँ पे thirty seventy one nine nine one one nine sorry, और fifty five thousand twenty sixty fifty five thousand का है। तो देख सकते हो गाइस थर्टी सिक्सटी है वो भी सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का। तो ये सारे कुछ वेबसाइट हैं यहाँ पे, ये भी जेन्युइन वेबसाइट है, बहुत ही अच्छा है इनका सर्विस भी। और एक लास्ट है प्राइम ए बी जी बी करके, तो इनके पास भी यहाँ पे जाके आप इंस्टॉक कर दीजिएगा तो यहाँ से भी आप लोगों को मिल जाएगा कि जैसे सिक्सटीन सिक्सटी सुपर है, फिर वो सबसे पॉपुलर फोर्टी सिक्स थाउजेंड का अभी चल रहा है। उसके अलावा थर्टी सेवेंटी है सिक्सटीन सिक्सटी सुपर के बाद वन लाख का भी वो चल रहा है, जिसकी वैल्यू एक्चुअल में थी थर्टीन सेवेंटी, थर्टी सेवेंटी की जो वैल्यू थी वो अराउंड लाइक सिक्सटी फाइव सिक्सटी सेवेंटी तक का चल रहा था, जो अभी इसका रेट है थर्टी सॉरी वन लाख जितना चल रहा है।
इनके पास भी दूसरे ग्राफिक कार्ड्स अवेलेबल नहीं है। ड्यू टू गाइस बहुत ही ज़्यादा इसकी डिमांड अभी चल रही है। Sixty seven hundred X T eighty four thousand का चल रहा है। बाकी आप डायरेक्टली इनको कॉल करके भी बुकिंग करवा सकते हो। तो ये जो चार वेबसाइट है तो ये सारे जेन्युइन वेबसाइट है जहाँ से मैंने कई बार पार्ट्स वगैरह, पीसी कंपोनेंट्स वगैरह भी परचेस करे हुए हैं। तो यहाँ से आप परचेस कर सकते हो, या तो आप इनको कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप भी इनका अवेलेबल होता है, तो वहाँ पे जाकर आप इन लोग से कॉल करके डिस्कस कर सकते हो कौन से ग्राफिक कार्ड और कितनी क्वांटिटी में आप लोगों को चाहिए, तो आप उस हिसाब से उनसे बातचीत वगैरह कर सकते हो guys. So guys I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोगों को अगर यूज़फुल लगी है तो please do subscribe this channel और ये वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए गाइज। एंड नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सारा का सारा जो मेरा पिछले मंथ का अर्निंग था और इस मंथ का जो अर्निंग है, जो ये फर्स्ट वीक का अर्निंग है, रेट्स वगैरह जो है वो आप अराउंड लाइक 500 से 700 डॉलर जो है वो बढ़ गया है। तो उसके बाद जो अभी आ, क्या मेरा अर्निंग बढ़ा है या कम हुआ है तो वो सारा का सारा मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। वो सारा आपको दिखाऊंगा कि रेट के हिसाब से, रेट अगर बढ़ता है उसके साथ डिफ़िकल्टी भी अगर बढ़ जाती है तो उसके हिसाब से कितना अर्निंग के अंदर मतलब चेंजेस आता है या नहीं आता है, वो सारा हम लोग देखेंगे। उसके अलावा गाइज हम लोग डिस्कस करेंगे E I P one five five nine और उसके बाद कौन से जो है वो आप माइन कर सकते हो कॉइन्स, तो वो सारा हम लोग डिस्कस करेंगे in the next video. So guys thank you so much for watching this, bye bye and take care.